अच्छा, functions, जैसे functions का मतलब होता है कि जैसे फैन का क्या फंक्शन होता है, पंखे का फंक्शन होता है हवा देना, ठीक है। इसी तरह के functions हम बनाते हैं। अब functions दो किस्म के होते हैं javascript या Typescript के अंदर, ठीक है। वो कौन कौन से होते हैं देख लेते हैं, पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। A function is a reusable block of code that performs a specific task or set of task, ठीक है। हम एक फंक्शन बना लेते हैं, उसको टास्क बता देते हैं कि आपको ये टास्क परफॉर्म करना है, ठीक है। They provide a way to encapsulate a sequence of instructions, group them together and give them a name, making it easier to understand, maintain and reuse the code, ठीक है। उसको एक सीक्वेंस ऑफ कोड बता देते हैं उसके अंदर कि भाई ये काम आप लोगों ने, आपने फंक्शन ने करना है। अब जैसे मैंने कहा फंक्शन के दो टाइप्स होते हैं, एक बिल्ट इन होता है, बिल्ट इन या प्री डिफाइंड कहते हैं उसको। These are provided by JavaScript, TypeScript, ready to use, ठीक है। अब ये क्या होते हैं, जैसे मिसाल के तौर पे console.log, alert, math.floor, ये वो फंक्शन है जो ऑलरेडी javascript या Typescript के अंदर मौजूद होते हैं, जिनको हम यूज करते हैं, बस उनको उठा के यूज कर लेते हैं, ठीक है। उनको हम बनाते नहीं हैं। जैसे console.log भी एक फंक्शन कह लें, अलर्ट एक फंक्शन होता है, ठीक है। math.floor, अब रिसेंटली जो सर ज़िया वालों का सेशन हुआ था उन्होंने math.floor का बताया था क्या करता है ये क्या करता है, नंबर को राउंड ऑफ करता है, राउंड डाउन करता है, ठीक है। इसी तरह जो आज हम functions करेंगे वो होंगे यूजर डिफाइंड functions. अब यूजर डिफाइंड functions वो होते हैं जो हम बनाते हैं। These are created by the user perform. TypeScript में अलर्ट होता है, लेकिन ये कि वो वेब पेज के ऊपर यूज होता है, यहाँ पे यूज नहीं होता, वेब पेज के ऊपर होता है, ठीक है। These are created by the user perform specific task or computation based on the logic defined within them, ठीक है। ये हम क्रिएट करते हैं फंक्शन। जैसे मिसाल के तौर पे एक एग्जांपल है, अब मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया है माई सम के नाम से, ठीक है। इसको किस तरह क्रिएट करते हैं ये हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं। अब ये एक फंक्शन है जो कि रिजल्ट दे रहा है 30। ये इस फंक्शन का काम क्या है, सम करवाना। इसके अंदर 10 और 20 हमने जो है वो हार्ड कोटेड डाल दिए, वो उनको सम करके हमें रिजल्ट दे देगा। तो इसको हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं। अच्छा, अब आते हैं यहाँ पे। और अच्छा, फंक्शन बनाने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले हम फंक्शन लिखते हैं, ठीक है। फंक्शन कीवर्ड यूज होता है। उसके बाद जो आप फंक्शन का नाम रखना चाह रहे हैं, अभी जैसे मैंने आपको दिखाया सम का फंक्शन, उसका मैं नाम रखना चाह रहा हूँ माई सम, ठीक है। या चलें एक फैन का ले लेते हैं, माई फैन। अब मेरे फैन का काम क्या है, माई फैन का फंक्शन क्या है, पंखे का क्या फंक्शन होता है, हवा देना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लेट से अगर इस तरह से फंक्शन के अंदर, अच्छा चलें मैं दोबारा इसको टाइप कर लेता हूँ ना, सिंटैक्स भी जिनको नहीं पता वो भी देख लें।
ठीक है, आप फंक्शन का नाम लिखेंगे, उसके बाद आप क्या देंगे, पैरेंथेसिस देंगे इस तरह से, राउंड ब्रैकेट्स, उसके बाद कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट। ठीक है, अब यहाँ से हमारा ब्लॉक जो है वो स्टार्ट हो रहा है। ब्लॉक के अंदर इसको हम कहते हैं फंक्शन ब्लॉक। फंक्शन के लिए दे रहे हैं तो इसको हम क्या कहेंगे, फंक्शन ब्लॉक। ब्लॉक के अंदर हम जो है वो सेट ऑफ स्टेटमेंट्स पास करवाते हैं, उसको टास्क बताते हैं कि आपने क्या करना है। अब फिलहाल मैं इसको एक ही टास्क दे रहा हूँ। कौन सा टास्क दे रहा हूँ इसको, कंसोल का। ठीक है, इसको मैं बता रहा हूँ कि हवा दे दो, हवा दे दो भाई। ठीक है, कुछ भी मैं इसके अंदर वैसे ही प्रिंट करके दिखा देता हूँ। ठीक है, अब ये इस फंक्शन का क्या काम है, हवा देना। ठीक है, ये मुझे हवा देगा। अब इसको अगर मैं, अब ये तो हो गया हमारा फंक्शन कंप्लीट बन गया। ठीक है, अब फंक्शन को हमेशा यूटिलाइज करने के लिए, एग्जीक्यूट करवाने के लिए हमें उसको कॉल करवाना होता है। ठीक है, अभी अगर मैं इसको चलाऊं, रन करवाऊं, चले मैं आता हूं यहाँ पे, इसको मैं tsc main.ts करता हूँ, कंपाइल करते हैं इसको पहले। ठीक है, उसके बाद मैं कहता हूँ नोड main.js, कुछ भी नहीं हुआ। देखें इसके अंदर इसको मैंने रन तो करवाया लेकिन यहाँ पे तो कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है, तो इसको रन करवाने के लिए हमेशा हमें इसको कॉल करवाना पड़ता है। कॉल कैसे करवाते हैं, जो हमने ऊपर नाम लिखा है फंक्शन का वही एज it is parenthesis के साथ लिखेंगे। ठीक है, तो अब अगर इसको मैं सेव करके, बिल्कुल कॉल नहीं किया, ठीक है, तो इसको मैं कहता हूँ tsc main.ts, इसको वॉच मोड में लेके जाते हैं। ठीक है, अब मैं खाली tsc नहीं लिख रहा, फाइल का नाम भी साथ ही लिख रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मेरे पास कॉन्फ़िगरेशन की फाइल नहीं बनी हुई। ठीक है, तो एंटर करते हैं। अब यहाँ पे मैं दूसरा पावर शेल भी ओपन कर लेता हूँ जिसमें हम प्रिंट करवाएं। ये सिंटैक्स समझ आ गया आप लोगों को किस तरह बनाते हैं। यहाँ से कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट होते हैं, इसको हम कहते हैं ब्लॉक। इसके अंदर आप जितना भी काम लिखेंगे ना, चाहे दो कंसोल लिख दें इसके अंदर, ठीक है, तीन लिख लें। तो अब मैं यहाँ पे npx वाली कमांड भी चला लेता हूँ, npx nodemon main. इससे हमारा कोड जो है वो ऑटोमेटिकली कंपाइल भी होता रहेगा, रन भी होता रहेगा। चैट देख लेते हैं तब तक। <clears throat> देखें क्या है यहाँ पे, हवा देना। अब पंखे का फंक्शन क्या था, इस फंक्शन को जो काम बताया था, टास्क बताया था, वो उसने यहाँ पे प्रिंट करवा दिया। जैसे मैंने कहा इसके अंदर आप multiple line of code, multiple task इसको बता सकते हैं। जैसे मैं कहता हूँ यहाँ पे स्विच ऑन, ठीक है, स्विच ऑन और हवा स्टार्ट, ठीक है। अब मैंने इसको दो लाइनें दे दी, तो जैसे ही मैं इस फंक्शन को कॉल करवाऊंगा ये मुझे यहाँ पे दो लाइनें दे देगा, ठीक है। इसको सेव करते हैं तो देखिए हमारे पास स्विच ऑन हवा स्टार्ट, ठीक है। इस फंक्शन के अंदर जो भी था वो आ गया। इसी तरह मैं अगर यहाँ पे एक और फंक्शन बनाऊँ, फंक्शन माई सम के नाम से बनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लॉक स्टार्ट, ठीक है। इसके अंदर अब मैं वेरिएबल्स भी अनाउंस कर सकता हूँ, डिक्लेयर, ठीक है। Let a is equal to 10, let b is equal to 20। अच्छा, यहाँ पे टाइप एनोटेशंस आप खुद ही दे दीजिएगा, मैं डायरेक्ट कर लेता हूँ। अच्छा, एक और वेरिएबल बना लेते हैं, चलें, let sum is equal to a plus b। अब मैं यहाँ पे console.log करवा के और इसके अंदर सम रख लेता हूँ, ठीक है। अब सेव कर लेता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास कुछ भी नहीं आएगा नीचे, क्योंकि इसको मैंने कॉल ही नहीं करवाया। तो कॉल करवाने के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा माई सम, इस तरह से ये हमारा हो गया कॉल। अब कॉल करवाने से इसके अंदर जो भी फंक्शन होगा वो आ जाएगा। अब कंसोल इसके अंदर है तो इसलिए कंसोल में प्रिंट होके जो भी होगा इसके अंदर वो आ जाएगा। तो देखते हैं हमारे पास 30 आ गया। अगर मैं ये कंसोल ही नहीं रखता इसके अंदर, इसको अगर मैं कमेंट आउट कर लूँ तो मेरे पास कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि इस फंक्शन के अंदर मैंने कहा ही नहीं है कि भाई आप कंसोल में प्रिंट करके दिखाओ। इस फंक्शन का काम ही नहीं है प्रिंट करवाना, लेकिन इस फंक्शन ने ये तो चीज़ें कर ली होंगी, जाहिर सी बात है। तो इसको प्रिंट करवाने के लिए इसके अंदर कंसोल भी रखना पड़ता है, ठीक है। तो इसको मैं वापस कर लेता हूँ, हमारे पास 30 आ गया। तो फंक्शन का कॉन्सेप्ट समझ आ गया किस तरह होता है। क्लियर लिख लें चैट बॉक्स में अगर क्लियर हो गया तो। सर फंक्शन बनाने की ज़रूरत ही क्या है, हम डायरेक्ट ही प्रिंट करवा सकते हैं। ये बहुत ही बेसिक सवाल होता है बच्चों का, ठीक है। ज़रूरत ही क्या है भाई, ये तो हम डायरेक्ट ही करवा सकते हैं। तो ज़रूरत हमें तब पड़ती है जब आपको बार बार वही चीज़, वही ब्लॉक ऑफ कोड आपको बार बार लिखना पड़े। जैसे मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे, अब आप लोगों ने इंक्वायरर में कैलकुलेटर बनाया था ना, ठीक है। अब वो कैलकुलेटर मिसाल के तौर पे इसी पेज पे आपको बार बार चाहिए, बार बार रन करवाना, तो क्या आप पूरा इंक्वायरर लिखेंगे, वेरिएबल लिखेंगे, उसके अंदर ऑब्जेक्ट्स लिखेंगे, वो सारा दोबारा उसके अंदर कंडीशनल स्टेटमेंट्स लिख के वो सारी लाइनें, कितनी लाइनें हो गई। वही चीज़ अगर आप एक फंक्शन के अंदर रख दें, अभी अगर देखता हूँ कोड हो मेरे पास, वो मैं इसके अंदर रख के करवा के दिखा देता हूँ। मैं इस तरह फंक्शन बना दूंगा माइकल, और इस ब्लॉक के अंदर में वो सारा मैंने जो वहाँ पे काम किया था वो इसके अंदर रख दूंगा। तो नीचे मुझे कहीं भी दोबारा वो यूज़ करना हो तो मैं सिर्फ माई कैल्क लिखूंगा और वो मेरा काम हो जाएगा। अब ये आगे जिस तरह आप लोग बढ़ते जाएंगे ना, आपका जब काम बढ़ता जाएगा तब आप लोगों को पता चलेगा कि functions की बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ठीक है। तो चलें अब आते हैं हम। अच्छा क्लियर है सबका? क्लियर लिख लें, सब लिख लें, ठीक है। कोई एक दो लिख लेता है, बाकी जो है वो पता नहीं देख भी रहे हैं या सेशन या सो रहे हैं।
चलें, गुड, सबका क्लियर हो गया। अब ये तो हो गया फंक्शन, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं क्या है हमारे पास। अच्छा, उसके बाद आर्ग्यूमेंट्स आ जाते हैं, लेकिन हम एक काम करते हैं, एक दो और प्रैक्टिस कर लेते हैं आर्ग्यूमेंट्स के पहले, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, इन सबको कर लेता हूँ कमेंट आउट, और यहाँ पे आके मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ, ठीक है। एक फंक्शन बना लेते हैं, लेट से BMI का बना लेते हैं, ठीक है, माई BMI, इसको मैं कहता हूँ BMI calculator, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर ना हम फार्मूलाज भी रख सकते हैं, कोई भी फार्मूला आप लोग रख सकते हैं। चलें इजी ले लेते हैं, इसको मैं कहता हूँ फोर्स कैलकुलेटर। अब ये फिजिक्स का फार्मूला है, कौन बताएगा फोर्स का? देखते हैं आपको फार्मूला याद भी है कि नहीं। चैट बॉक्स में बताएं मुझे फिजिक्स का क्या फार्मूला है फोर्स का। कोई फिजिक्स वाला है यहाँ पे, साइंस वाला, या सारे कोडिंग वाले? वेल, कोडिंग वालों को भी फिजिक्स से होते ही आना पड़ता है यहाँ पे। F is equal to ma, well done. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, F is equal to ma force का फार्मूला है, ठीक है। मैं अगर यहाँ पे लिख लूँ force is equal to ma, mass into acceleration. अब मुझे कितने वैल्यू, कितने वेरिएबल चाहिए, एक, दो मास और तीसरा एक्सीलरेशन। तो मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ, let m is equal to mass का वेरिएबल बना लेते हैं, और मैं कहता हूँ लेट से 10 kg मास है इसका, ठीक है। और लेट एक्सीलरेशन हम कर लेते हैं इसकी 20 कर लेते हैं, ठीक है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और let force is equal to, अब जस्ट मुझे यहाँ पे फॉर्मूला बनाना है, let force is equal to m into m multiplied by, ये फॉर्मूला है हमारा, ठीक है। अब देखें इसके अंदर दो वैल्यूज आ जाएंगी, ये भी आ जाएगी 10 इंटू 20 होके मल्टीप्लाई होके मुझे फोर्स का वैल्यू दे देगा। तो मैं जस्ट क्या करूंगा, कंसोल के अंदर फोर्स रखूंगा वेरिएबल, ठीक है। अब ये देखिए हमारा फंक्शन कंप्लीट हो गया, मुझे फोर्स का वैल्यू जो है वो कैलकुलेट करके बता देगा। तो अगर अब मैं इसको सेव कर दूं तो क्या ये चलेगा? नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि मैंने इसको कॉल ही नहीं करवाया, ठीक है। तो इसको कॉल करवाते हैं, फोर्स कैलकुलेटर पैरेंथेसिस सेव, तो हमारे पास कैलकुलेट होके आ गया 200, ठीक है। हमारे पास 200 होके आ गया। तो यहाँ तक क्लियर हो गया, क्लियर लिख लें सब चैट बॉक्स में। तो हम आगे बढ़ते हैं फिर। सर अगर हमें यूज़र से वैल्यू लेना हो, एग्जैक्टली इसी चीज़ पे आ रहे हैं हम, अभी हम यूज़र से वैल्यू लेंगे, ठीक है। अच्छा, यूज़र से वैल्यू लेने के लिए हम एक यहाँ पे काम करते हैं, जो हमने पिछले सेशन में प्रॉम्प्ट पढ़ा था ना, मैं उसको यहाँ पे सबसे ऊपर इंपोर्ट करवा देता हूँ, ठीक है। अब प्रॉम्प्ट इंस्टॉल करना होता है, देखना है तो मेरी यूट्यूब पे वीडियो होगी, ठीक है। ये वीडियो पड़ी है प्रॉम्प्ट सिंह की, ये वाली, ये आप लोग देख लीजिएगा प्रॉम्प्ट इंपोर्ट किस तरह होता है। प्रॉम्प्ट हम यूज़र के लिए यूज़ करते हैं, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट करवा लेता हूँ इसको। इंस्टॉल मैंने कर दिया है, import prompt sync from prompt, ये देखें खुद ही आ गया, ठीक है। अब एक और दूसरी लाइन भी लिखते हैं हम यहाँ पे, प्रॉम्प्ट बना लेते हैं हम, और इसके अंदर हम रखते हैं प्रॉम्प्ट सिंग, ठीक है। तो देखते हैं वर्क करता है कि नहीं करता। अब मिसाल के तौर पे मुझे यूजर से वैल्यू लेना हो, अच्छा यहाँ पे देखते हैं क्या एरर दे रहा है, found one error prompt sync. यहाँ एक काम करते हैं,
अस्सलाम वालेकुम सर।
SC TypeScript की यहाँ पे मैं कॉन्फ़िगरेशन फाइल जो है ना वो क्रिएट कर लेता हूँ। जी बोलें, SC ये इसको देखते हैं। हाँ अब कंपाइल तो हो गया, अब देखते हैं चलता है .js। ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन की फाइल नहीं बनाई थी हमने इसलिए मसला कर रहा था। इंटर मास वैल्यू आ गया यहाँ पे। ठीक है, तो अब हम एक काम करते हैं, हम आते हैं अपने जो अगला टॉपिक है हमारा आर्ग्यूमेंट्स। ठीक है, Function arguments. अब जैसे भाई ने कहा कि भाई अगर यूज़र को वैल्यू देना हो तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं आर्ग्यूमेंट्स। अब आर्ग्यूमेंट्स क्या होते हैं सबसे पहले ये समझ लें। जैसे मैंने यहाँ पे प्रेजेंटेशन में यहाँ पे लिखा हुआ है कि जैसे हम console.log use करते हैं ना, उसके अंदर हम वैल्यू देते हैं कोई, जैसे हेलो वर्ल्ड दे दिया स्ट्रिंग की फॉर्म में, तो उस पूरे स्ट्रिंग के फॉर्म में जो भी देंगे उसको आर्ग्यूमेंट कहेंगे। या यहाँ पे अगर नंबर दे दिया कोई 100 तो उसको हम आर्ग्यूमेंट कहेंगे। ठीक है, ये पूरा फंक्शन हो गया, उसके अंदर जो वैल्यू पास करवाते हैं उसको हम कहते हैं आर्ग्यूमेंट। इसी तरह math.floor एक फंक्शन है जो कि कोई भी नंबर होता है अगर पॉइंट्स में तो उसको राउंड डाउन कर देता है। अब इसको वापस 10.5 है तो ये फंक्शन इसको 10 करके हमें रिजल्ट दे देगा। ठीक है, तो ये 10.5 क्या है, ये यहाँ पे आर्ग्यूमेंट है, ये पूरा फंक्शन है। ठीक है, तो इसी तरह हमें आर्ग्यूमेंट यूज करना पड़ेगा। ठीक है, आर्ग्यूमेंट यूज करने के लिए फंक्शन पैरामीटर, एक होता है फंक्शन आर्ग्यूमेंट, दूसरा होता है फंक्शन पैरामीटर। इन दोनों में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस है बस। ठीक है, अब देख लेते हैं प्रैक्टिकली, आप लोगों को ज्यादा समझ आ जाएगा। तो अब मैं काम करता हूँ, इसको मैं कमेंट आउट कर लेता हूँ। ठीक है, तो इसको भी मैं फिलहाल हटा देता हूँ यहाँ से। ठीक है, तो हम देख लेते हैं आर्गुमेंट्स पैरामीटर्स। तो ये जो हमारा फंक्शन था ना जो हमने अभी पढ़ा है, ये without arguments and without parameters है, ये भी आप लोग याद रख लीजिएगा। मैं चलें इसकी हेडिंग दे देता हूँ यहाँ पे, जहाँ से हमने स्टार्ट किया था।
without parameters और आर्ग्यूमेंट्स, ठीक है। अभी हम देखेंगे functions with arguments and parameters। तो वही तरीका है, फंक्शन लिखेंगे, ठीक है। फंक्शन के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा, नाम लिखूंगा, ठीक है। तो मिसाल के तौर पे मैं माई सम का एक फंक्शन बना लेता हूँ, ठीक है, इसी तरह जैसे हमने बनाया था। यहाँ पे मैं कहता हूँ let sum is equal to a plus b, ठीक है, ए प्लस बी, ठीक है। और मैं यहाँ पे आके कहता हूँ console.log sum। अब देखिए यहाँ पे एरर आ रहा है, क्यों एरर आ रहा है? ऊपर आप लोगों ने देखा होगा जब हम ए प्लस बी करवा रहे थे तो हमने डिक्लेयर भी किए थे, उनको असाइन भी किए थे वैल्यूज, लेकिन यहाँ पे तो मैंने असाइन ही नहीं किया, तो भाई ए और बी क्या है उसको पता ही नहीं है। तो इसी तरह आप लोग यहाँ पे जब सम के माई सम के साथ जो पैरेंथेसिस है इसके अंदर अगर आप लोग कुछ पैरामीटर्स पास करवा लें, जैसे मैंने एक पैरामीटर ए पास करवा लिया, ठीक है। यहाँ काम करते हैं, मैं जस्ट सिंपल करके दिखा देता हूँ आप लोगों को, सम पे बाद में आते हैं। यहाँ पे पहले एक सिंपल करके दिखा देता हूँ, प्रिंट का फंक्शन बना लेता हूँ, ठीक है। प्रिंट के अंदर मैं एक चीज़ प्रिंट करवा देता हूँ console.log और ग्रीटिंग्स। अच्छा, अब ये तो मैंने स्ट्रिंग लिख लिया, सीधा सीधा आ जाएगा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक चीज़ इस तरह वेरिएबल लिख दूँ ग्रीटिंग, ठीक है। अब ये वेरिएबल आएगा, इसमें इसके अंदर वैल्यू कहाँ से पास होगा, मैं क्या करूँगा, पैरेंथेसिस फंक्शन के साथ जो पैरेंथेसिस है इसके अंदर मैं इस तरह से एक वैल्यू पास करवा दूंगा, एक वेरिएबल रख दूंगा, ठीक है। अब ये क्या है, अब ये यूं समझें ये इसके अंदर आर्ग्यूमेंट आ गया, ठीक है, सॉरी पैरामीटर आ गया, ठीक है। अब जब भी हम इसको कॉल करवाएंगे तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर वैल्यू पास करवाएंगे तभी कॉल होगा। तो मैं इसको अगर इस तरह से कर दूं, अब इसको मैंने टाइप एनोटेशन दे दिए ताकि एरर हट जाए। पहले क्या हो रहा था, एरर आ रहा था। अब ये चीज़ वैसे तो चल जाती है यहाँ पे, लेकिन मैं फिलहाल चाहता हूँ बच्चे कंफ्यूज ना हो, तो मैंने क्या किया, इसको यहाँ पे टाइप एनोटेशन दे दिया स्ट्रिंग, ठीक है। तो अब ये स्ट्रिंग क्या है, अब ये ग्रेटिंग क्या है, ये पैरामीटर है, इसको हम क्या कहेंगे, पैरामीटर। अब ये console.log के अंदर जो ग्रेटिंग आ रहा है इसके अंदर हम जो भी पास करवाएंगे वो console.log के अंदर आ जाएगा और वो चीज़ हमें यहाँ पे दिख जाएगी। तो अब अगर मैं इसको कॉल करवाऊं तो इसको कॉल करवाने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट होगा। इसी तरह पैरेंथेसिस देंगे, ठीक है, उसके अंदर मुझे कोई ना कोई आर्ग्यूमेंट देना पड़ेगा।
अब जब तक मैं आर्ग्यूमेंट नहीं दूंगा यहाँ पे रेड लाइन आ जाएगी, नजर आ रही है, एरर आ रहा है। क्यों? क्योंकि भाई इसको एक आर्ग्यूमेंट चाहिए। तो आर्ग्यूमेंट देने के लिए मुझे यहाँ पे कोई स्ट्रिंग पास करवाना होगा, ठीक है। तो स्ट्रिंग पास करवाने के लिए देखें खाली स्ट्रिंग दे दिया तो भी एरर हट गया, तो खाली चीज़ आ जाएगी प्रिंट होके। तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ हेलो, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये हेलो जो है ये ग्रेटिंग के अंदर जा रहा है। अब ग्रेटिंग जहाँ पे भी होगा, अगर कंसोल के अंदर होगा तो मैं हमें प्रिंट करके दिखा देगा। इसको सेव करते हैं और वापस यहाँ पे आके मैं यहाँ से फ्लोटिंग मीटर हटा देता हूँ, ठीक है। फाइल किया इसको। कंपाइलेशन को मैं वॉच मोड पे लगा देता हूँ। आते हैं यहाँ पे, ये तरीके हमने पढ़े हुए हैं, जो न्यू है वो देख लें, ठीक है। Practice Session 6 में हमने पढ़ा था कि किस तरह नोड मोन की कमांड यूज होती है। अच्छा, किसी का कोई सवाल हो, कोई कंफ्यूजन हो तो माइक ऑन करके पूछ सकते हैं। सर मैंने एक फंक्शन बनाया है, मुझे उस फंक्शन का रेस्पॉन्स का वेट करना है, तो कैसे देख लेते हैं उसको भी, ठीक है। अब देखें हेलो आ गया यहाँ पे, ठीक है। मैंने इसके अंदर जो भी पास करवाया वो आ गया यहाँ पे। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा चेंज भी करवा सकता था। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे ग्रेटिंग लिख के प्लस करके यहाँ पे कर दूँ अली, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस भी दे दूँ, तो अब मेरे पास क्या प्रिंट होके आएगा, अब ग्रेटिंग की जगह तो हेलो आ जाएगा, ठीक है, और ये अली एज it is यहाँ पे जैसे है वैसे आ जाएगा। तो इसको मैं सेव करता हूँ तो देखें हेलो अली आ गया, ठीक है। इसी की तरह मैं ये सम वाला जो फंक्शन बना रहा था, अब आते हैं इसके ऊपर, ठीक है। अब ये देखिए माई सम आ गया, ठीक है। अब मैं इसके अंदर, अच्छा इसी तरह आप 2-3 आर्ग्यूमेंट्स भी पास करवा सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक ही पैरामीटर दिया था, अब मैं यहाँ पे 2 पैरामीटर दूंगा। पैरामीटर जब भी देते हैं हम कामा सेपरेटेड देते हैं, ठीक है। अब ये एरर क्यों दे रहा है, इसको मैंने टाइप एनोटेशन नहीं दिए, तो चलें एक विदाउट टाइप एनोटेशन के करके देख लेते हैं, वैसे ही आप लोग के तजर्बे के लिए, ठीक है। अब इसको मैं जब कॉल करवाऊंगा यहाँ पे माई सम, इसके अंदर मुझे 2 वैल्यूज पास करवानी होगी, एक मैं 10 करवा लेता हूँ और सेकंड 20 करवा लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ से तो एरर हट गया, वहाँ पे इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने Typescript में टाइप एनोटेशन नहीं दिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो 10 है ये पहले यहाँ पे आ जाएगा और ये जो 20 है ये यहाँ पे आ जाएगा, और यहाँ से कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा, इसके ब्लॉक के अंदर। अब ये 10 आ गया, ये 20 आ गया, 10 और 20 कितना हो गया 30। अब ये सम के अंदर क्या स्टोर हो गया 30। अब क्योंकि कंसोल के अंदर रखा हुआ है इसको, तो हमें कंसोल में मिल जाएगा। सेव करते हैं तो देखिए 30 आ गया, ठीक है। तो बेस्ट प्रैक्टिस के लिए आप यहाँ पे अपने एनोटेशंस बेशक लिख लें, दोनों मुझे नंबर देने, तो एरर हट गया, आप सेव कर लेते हैं, 30 आ गया। तो ये आर्ग्यूमेंट्स और पैरामीटर का चक्कर, अच्छा आप समझ लें। अब ये जो हम वैल्यू देते हैं ना, आर्ग्यूमेंट और पैरामीटर में जो थोड़ा सा फर्क है, जहाँ पे हम वैल्यू देते हैं वहाँ पे हम इनको कहते हैं आर्ग्यूमेंट्स, और जहाँ पे हम वेरिएबल असाइन करते हैं, यूँ समझे यहाँ पे मैंने वेरिएबल डिफाइन किया या असाइन कर दिया, यूँ समझ लें, ठीक है, वहाँ पे हम इनको कहते हैं पैरामीटर्स। देखिए आ रहा है ऊपर, जैसे ही मैं हवर कर रहा हूँ पैरामीटर लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे इनको हम पैरामीटर कहलाते हैं, यहाँ पे हम इनको आर्ग्यूमेंट्स कहते हैं। क्लियर हो गया? तो क्लियर लिख लें चैट बॉक्स में, सारे लिख लें, शाबाश। Because greeting as a variable work कर रहा था तो हमें बिल्कुल ऐसा ही है। Clear clear, good good, everything clear, good. अच्छा किसी का सवाल हो तो माइक ऑन करके सवाल कर सकता है, ठीक है। तो ये था हमारा आर्ग्यूमेंट्स और पैरामीटर्स, ठीक है। इसी तरह हम इनपुट लेते हैं। अच्छा इसी तरह जो BMI का कैलकुलेटर है ना, अब वो आप लोग खुद ही बना लीजिएगा, वो आप लोग का होमवर्क है, ठीक है। एक फोर्स का कैलकुलेटर, दूसरा BMI का। अच्छा एक और चीज़, फंक्शन स्कोप क्या होता है, फंक्शन स्कोप देख लेते हैं भाई क्या होता है, ठीक है। तो अच्छा देखिए, मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल असाइन किया है फंक्शन के अंदर, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है। तो अगर मैं यहाँ पे मिसाल के तौर पे बाहर यूज कर सकता हूँ इसको, console.log करके अगर सम करूँ तो मुझे एरर क्यों दे रहा है, देख लेते हैं। कह रहा है can not find the name sum, जब हमने यहाँ पे डिफाइन भी किया हुआ है इसको। तो इसको कहते हैं फंक्शन स्कोप। ब्लॉक यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे खत्म हुआ, इसके अंदर जो भी काम कर रहे हैं ना, इसको कहते हैं फंक्शन स्कोप। मतलब जो भी आप यहाँ पे वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे वो बाहर काम नहीं करेगा, वो उसके अंदर ही काम करेगा। यहाँ पे कंसोल में लिखा है तो काम कर रहा है, यहाँ पे कंसोल में लिखा है तो काम नहीं कर रहा। तो इसको, ये जो सम है जो हमने डिक्लेयर किया है, ये अभी फंक्शन स्कोप हो गया, ये बाहर यूज नहीं होगा, ठीक है। तो ये होता है फंक्शन स्कोप। यही चीज़ मैंने यहाँ पे भी लिखी हुई है। ये जो एक्स है ये बाहर वर्क नहीं करेगा, ये अंदर ही वर्क करेगा, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हुई है फंक्शन स्कोप की। तो काफ़ी जगह ये मसले हो जाते हैं। जैसे हमने एग्जांपल एक ये भी पढ़ा था, मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे कहता हूँ let sum is equal to 50, ठीक है। अब सम जो है ये एरर हट गया इससे। अब ये यहाँ पे कौन सा सम उठा रहा है, ये अंदर वाला सम नहीं उठाएगा, ये बाहर वाला सम उठा रहा है। और देखिए लेट सम मैंने दो दफ़ा किया है तो भी एरर नहीं दी है इसने। वैसे तो बाहर होता तो एरर आ जाती, बाहर तो इस तरह दो दफ़ा लेट सम नहीं होता। Let sum is equal to 30 कर दिया तो देखें अब एरर देना शुरू हो गया। तो लेट वाले जो होते हैं एक ही दफ़ा डिक्लेयर होते हैं, ये इसलिए ये अंदर है तो इसलिए इसका बाहर वाले पे कोई भी फर्क नहीं पड़ा। अब यहाँ पे कंसोल के अंदर जो सम आ रहा है ये कौन सा आएगा, अगर प्रिंट करवा के देखें हम तो देखिए इसके अंदर 50 आ रहा है और अंदर वाले के अंदर जो आ रहा है वो 30 आ रहा है, ठीक है। और ये आ रहा है इसको कॉल करवाने से, अगर इसको मैं कॉल ही ना करवाऊँ, आ देते हैं सेव करते हैं तो हमारे पास जस्ट 50 आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई आप लोगों को, ब्लॉक स्कोप क्या होता है। सर प्रॉम्प्ट की जगह इंक्वायरर का यूज़ करके बना लें और यूज़ फंक्शन में यूज़ करें, ठीक है। नहीं बस प्रॉम्प्ट हमारा काम करना स्टार्ट हो गया है। अच्छा अभी अगर मैं प्रॉम्प्ट के अंदर आ जाऊँ, लेट से मैं यहाँ पे काम करता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ, ठीक है। अब मैं चाह रहा हूँ ये जो वैल्यू मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ना 10 और 20, ये मैं यूज़र से लूँ प्रॉम्प्ट के अंदर, तो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले तो वेरिएबल्स अनाउंस यहाँ पे बनाऊंगा, असाइन करूँगा let value 1 equal to prompt first number, ठीक है। इसी तरह मैं इसको कॉपी करके पेस्ट कर लेता हूँ और इसको कहते हैं value 2 is equal to second number, second number, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे 10 और 20 लिखने के बजाय क्या लिखूंगा, कौन बताएगा चैट बॉक्स में या माइक ऑन करके। 10 और 20 की जगह मैं क्या लिखूं, 10 और 20 लिखूंगा तो वो तो डायरेक्ट आ जाएगा हमारे पास, तो यूजर से वैल्यू लेने का तो फायदा ही नहीं हुआ।
Value one, value two.
Value 1 value 2 exactly. अब यहाँ पे मैं लिखूंगा वैल्यू 1 और यहाँ पे लिखूंगा वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे एरर क्यों दे रहा है, argument of type string is not assignable to parameter of type number, ठीक है। अब ये यहाँ पे एरर इसलिए दे रहा है क्योंकि मैंने आप लोग को बताया था प्रॉम्प्ट में जब भी हम कोई भी चीज़ जब हम यूज़र से लेते हैं तो वो हमेशा स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाती है। तो इसको हमें सबसे पहले नंबर में कन्वर्ट करने के लिए इसको प्रॉम्प्ट को पार्स इंटीजर के अंदर रखना पड़ेगा, ताकि ये हमारे पास नंबर में कन्वर्ट होके आ जाए जो भी हम इसके अंदर वैल्यू पास कर रहे हैं, ठीक है। अगेन मैं यहाँ पे भी कर लेता हूँ पास, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एरर हट गया नीचे से, सेव कर लेते हैं। तो एंटर फर्स्ट नंबर आ गया, पहला नंबर मैं 10 कर लेता हूँ, ठीक है। ये क्या आ रहा है, parse integer prompt enter second number, ठीक है। तो इसको मैं दोबारा से सेव कर लेता हूँ। ऑटो में यही चक्कर होता है, जब तक कोई चेंज नहीं ना करवाते। तो इसको मैं ख़त्म कर लेता हूँ ऑटो वाले को। अब मैं यहाँ पे कहता हूँ node main.js, enter first number 10, enter second number 20, तो 30 होके आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने जो 10 इंटर किया वो कहाँ गया, वो यहाँ पे आया। और यहाँ पे मैंने जो 20 इंटर किया वो कहाँ पे आया, वो यहाँ पे आया, ठीक है। और उसी तरह हमारे आर्ग्यूमेंट्स जो थे वो पैरामीटर्स में पास हो गए, और पैरामीटर्स में पास होने के बाद हमारा फंक्शन जो था वो रन हो गया। तो I hope कि अब आप लोगों का ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। इसी तरह आप लोगों ने प्रॉम्प्ट यूज़ करना है, आप लोगों का जो होमवर्क है BMI बनाना है, ठीक है, प्रॉम्प्ट यूज़ करके उसके अंदर आप लोगों ने जो BMI का फार्मूला होता है BMI is equal to, अब तो आप लोगों को पता होना चाहिए, वेट अपान, ठीक है, स्पेलिंग इसकी सही कर लीजिएगा, हाइट इंटू हाइट, हाइट को 2 टाइम्स आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, ये फार्मूला होता है, ठीक है। फिलहाल मैंने HH लिख दिया है यहाँ पे, तो यहाँ तक क्लियर है तो येस लिख लें, क्लियर लिख लें चैट बॉक्स में। अगर कोई सवाल है तो सवाल कर सकते हैं। सर ये फंक्शन के अंदर का कोई काम नहीं कर रहा, फंक्शन के अंदर क्या काम नहीं कर रहा, सवाल आपका क्लियर नहीं हुआ मुझे, ठीक है। तो अच्छा ये ना आप प्रॉम्प्ट जो है ये फंक्शन के अंदर भी रख सकते हैं, ये जो मैंने प्रॉम्प्ट बाहर रखा है ये आप लोग फंक्शन के अंदर भी रख सकते हैं। जैसे इंक्वायरर का मैंने कहा था, आप लोगों ने इंक्वायरर पे जो कैलकुलेटर बनाया ना उसकी भी इस पे फंक्शन पे प्रैक्टिस कर लीजिएगा। जैसे मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे अगर फंक्शन के अंदर रख दूँ, ठीक है, लेट वैल्यू 1 में। अब यहाँ पे एक और चीज़ करनी पड़ेगी, अगर मैं फंक्शन के अंदर रख दूँ, चलो मैं एक काम करता हूँ, मैं कोड को ख़राब नहीं करता, इसको कॉपी कर लेता हूँ, कमेंट आउट करके एक नया बना लेता हूँ। अब मैं इसको यहाँ से कट करके यहाँ पे आके पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और जो लेट सम वाला है ये हम नीचे ले आते हैं, अब यहाँ पे एक मसला हो जाएगा, देखिए ये तो हमने बाहर वैल्यू 1 वैल्यू 2 अंदर जो है वो प्रॉम्प्ट के अंदर रखे हैं, जबकि यहाँ पे हम बाहर वैल्यू 1 वैल्यू 2 रख रहे हैं, तो यहाँ पे हमें जस्ट ए ही रखना पड़ेगा और यहाँ पे हमें जस्ट बी ही रखना पड़ेगा। अब ए बी रखने पड़ेंगे, ठीक है, जो हमने यहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है। अब ए बी नहीं, यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, एक मिनट, देखिए यहाँ पे हम गलती कर रहे हैं ना, ये तो हमारे इसके अंदर आ गया, ठीक है। अब ये तो यहाँ से सम जो है यहाँ से वैल्यूज उठा लेगा प्रॉम्प्ट से, तो इसका मतलब ये कि ये तो हमें देने ही नहीं पड़ेंगे ना। इसको मैं अगर हटा दूं, ये दोनों में हटा देता हूँ यहाँ से। अब ये क्या होगा, ये ए और बी यहाँ से पिक कर लेगा, तो इसको मैं ए यहाँ पे कर लेता हूँ, इसको मैं बी कर लेता हूँ। अब देखिए आर्ग्यूमेंट्स और पैरामीटर्स देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। अब अंदर डायरेक्ट प्रॉम्प्ट से जो प्रॉम्प्ट में यूज़र वैल्यू देगा वही पिक कर लेगा। तो इसको सेव करके चला के देख लेते हैं। यहाँ पे आते हैं node main.js, first number 10 40 50 होके आ गया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा फर्क होता है, यूज़र ने अंदर ही नंबर दे दिए तो आर्ग्यूमेंट्स देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी हमें। अच्छा जी, इसी तरह हम return का देख लेते हैं, return क्या होता है, return किस तरह काम करता है। अब देखें ये चीज़ आप लोग ये functions, ये जो सिंटैक्स है ये जहन में बिठा लें, ठीक है। अब return में थोड़ा सा फर्क है, ठीक है, काम वही होता है फंक्शन का, फंक्शन में के काम में फंक्शन में फ़र्क नहीं होता। और इस फंक्शन को शादी ब्याह का फंक्शन ना समझ लेना, ठीक है। ये फंक्शन वो है जो रियल में कोई फंक्शन जो काम होता है वो करके देता है। जैसे मैंने आपको बेसिक एग्जांपल्स दिए, पंखे का एग्जांपल दिया, पंखे का फंक्शन होता है हवा देना, गाड़ी का फंक्शन होता है एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना, ठीक है। ये functions कहते हैं हम इनको। तो टास्क होते हैं, टास्क परफॉर्म करने के लिए हम फंक्शन यूज करते हैं। तो अभी मैं यही इसी तरह से एक माई सम का फंक्शन बना लेता हूँ, क्योंकि अभी आपने यही पढ़ा है तो ये समझ भी इजीली आ जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर हम चलें ये यूजर से ही ले लेते हैं, ठीक है। माइक्स ऑफ कर लें, अगर सवाल है तो ऑन रखें, अदरवाइज ऑफ कर लें।
सर मेरा एक सवाल है।
जी जी बोलें।
मैंने फंक्शन जो पढ़ा था उसमें ये था कि जैसे हमने कोई ऑर्गेनाइजेशन खोली है तो उसमें कोई मेंबर आया है, किसी को हमने हायर किया है, तो उसके जो आईडी होगा और उसके जो नाम होगा जो हम उसको सेव करेंगे, तो वो एक फंक्शन के तौर पर ये इसकी एग्जाम्पल थी।
हम्म
तो वो इस तरह समझा रहे थे, तो ये समझ में आया कि किसी भी चीज का डेटा जो है हम उसको सेव करें, मतलब किसी का, तो वो फंक्शन कहलाता है।
हम्म
जैसे काम हो गया।
जी जी, वो एक एग्जाम्पल होगा, एग्जाम्पल वो होगा उन्होंने दिया होगा, ठीक है। तो वो समझ आ गया होगा ना, आ गया आपको समझ आ गया, वेल डन गुड।
जी जी। जी
ये समझ आ रहे हैं,
जी। जी।
ये भी समझ आ रहे हैं, गुड, चलें अच्छी बात है। तो अच्छी बात है, ठीक है, वो भी एक एग्जाम्पल ही होगा। हम यहाँ पे दूसरे एग्जाम्पल्स करके देख लेते हैं, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया, एक फंक्शन बना दिया, ठीक है। फंक्शन में ही मैंने प्रॉम्प्ट बना दिया, जो फंक्शन को कॉल करवाऊंगा तो वो यूजर से आस्क करेगा वैल्यूज, ठीक है। तो हमारे पास console.log होके आ जाएगा और हमारे पास इसको जब कॉल करवाऊंगा तभी आएगा। अब जब इसको मैं कॉल नहीं करवाता तो क्या होता है, कुछ नहीं आता। console.log तो है इसके अंदर, लेकिन कॉल ना करवाने से कुछ नहीं आता, ठीक है। तो अच्छा, return जो होता है ना, return एक कीवर्ड होता है जो आपकी पूरी line of code task complete होता है ना जहाँ पे। अब जैसे यहाँ तक, इसको मैं थोड़ा नीचे कर लेता हूँ, यहाँ तक मेरे line of task, line of code complete हो गया। return मैं हमेशा एंड में देता हूँ, ठीक है, मैं नहीं देता बल्कि ये रूल उसूल है फंक्शन का, return जो होता है हमेशा एंड में आएगा। अब return से आप क्या करते हो, कोई भी वैल्यूज आप return करवा सकते हो, ठीक है। वो जो return करवाएंगे वैल्यू वो जाएगी कहाँ, वो एक वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगी। मैं अपने कॉन्सेप्ट के तौर पे आप लोगों को बता रहा हूँ कि एक वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगी, जिस जो के वेरिएबल होता है आपका फंक्शन, ठीक है। अब कोई मैं यहाँ पे कोई भी चीज़ लेट से मैं काम करता हूँ, सम को यहाँ पे return करवा देता हूँ और मैं कंसोल को यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। तो सेव करते हैं। अब मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे कॉल करवाऊँ इसको, जैसे हम अभी कॉल करवाते थे माई सम ब्रैकेट्स, ठीक है। अब ये कॉल हो गया फंक्शन, तो यहाँ पे मुझे कुछ प्रिंट करके देगा, बताएं मुझे, कौन बताएगा, चैट बॉक्स में बता दें, कुछ आएगा यहाँ पे या नहीं आएगा? कुछ भी नहीं आएगा। क्यों
सर I think आएगा।
नहीं आएगा? उसकी वजह ये है कि हमने यहाँ पे कंसोल हटा दिया। अब return जो होता है ना, वो return कंसोल नहीं होता, ठीक है। कंसोल हट गया तो अब यहाँ पे कॉल तो करवा दिया मैंने फंक्शन, लेकिन कुछ आएगा नहीं, ठीक है। देख लेते हैं आप सही होते हैं या मैं सही होता हूँ। इसको पहले तो मैं कंपाइल करूंगा, कंपाइल वॉच मोड पे है, ठीक है। तो इसको प्रिंट करवाते हैं नोड main.js, कुछ भी नहीं आया। क्यों? क्योंकि कंसोल ही नहीं है, ठीक है। अब ये return का क्या फ़ायदा है फिर? return तब आता है हमें, return का वैल्यू हमारे पास तब आता है जब ये जो फंक्शन है ना माई सम, इसको मैं कंसोल के अंदर रखूं। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे कंसोल बना लेता हूँ, ये मैंने यहाँ पे रख दिया, ठीक है। अब क्योंकि मैंने कंसोल के अंदर ये चीज़ रख ली, अब इस चीज़ के अंदर ये चीज़ आ चुकी है, ये याद रखिएगा, माई सम के अंदर जो भी वेरिएबल का नाम हो उसके अंदर ये चीज़ आ चुकी है, इसके अंदर जो भी वैल्यू होगा वो आ जाएगा, और वो मैंने कंसोल के अंदर रख दिया। तो अब अगर इसको मैं सेव करूं और यहाँ पे फिर अब इसको मैं हटा देता हूँ, जो मैंने कॉल किया है ना इसको हटा देता हूँ, सेव करते हैं अब देखिए फंक्शन रन होना स्टार्ट हो गया हमारा, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे 10 वैल्यू दे देता हूँ, यहाँ पे मैं 20 कर लेता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया, 30 आ गया। अब मैं एक काम करता हूँ, ये प्रॉम्प्ट्स फिलहाल हटा देता हूँ, हो सकता है आप लोगों को कंफ्यूज करें। मैं एक काम करता हूँ, let a is equal to 10 कर लेता हूँ, हार्ड कोडेड वैल्यूज यहाँ पे मैं खुद दे देता हूँ, और यहाँ पे 5 कर देता हूँ। सेव करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं कहता हूँ नोड मेन डॉट 15 आ गया हमारे पास। क्यों? क्योंकि ये सम जो था ना 15, ये यहाँ पे सम हुआ, ये रिटर्न हुआ, रिटर्न होके इसके अंदर आ गया, उसको मैंने कंसोल के अंदर रखा तो वो मुझे प्रिंट होके मिल गया। तो ये रिटर्न का कॉन्सेप्ट समझ आया आप लोगों को, रिटर्न किस तरह काम करता है? ये किसी का सवाल है माइक?
अच्छा सर, ये रिटर्न करने का फायदा क्या हुआ? बेसिकली तो वही जो आंसर जो पहले आ रहा था वैसा ही अभी भी आ रहा है।
हाँ, रिटर्न करने का फ़ायदा होता है, ठीक है। रिटर्न करने का फ़ायदा इस तरह होता है कि मैं आप लोगों को एक एग्जांपल देखता हूँ, अगर मुझे याद आ जाए तो एक एग्जांपल दे देता हूँ, ठीक है। अब मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, सम के बाद एक और चीज़ बना लेता हूँ। मैं यहाँ पे कहता हूँ let multiply is equal to a into b, ठीक है। अब मैंने एक और वेरिएबल बना दिया मल्टीप्लाई का, लेकिन मैं रिटर्न सिर्फ सम करवा रहा हूँ। तो अब मल्टीप्लाई जो था ना वो अब उससे मेरा कोई लेना देना नहीं, मैंने जस्ट सम रिटर्न करवा दिया, तो अब भी मुझे यहाँ पे सम का वैल्यू ही मिलेगा, ठीक है। अब ये रिटर्न हम इसलिए करवाते हैं क्योंकि आगे जाके हमें जो ये इसके अंदर जो वैल्यूज होती है ना वो कहीं और जब यूज़ करनी होती हैं तो हम उसको रिटर्न करवा के यूज़ करते हैं। इसी तरह आगे जो बाकी के जैसे मैप फंक्शन हो गया आपका, जो फॉर ईच फंक्शन है, मैप फंक्शन में रिटर्न के अलावा और कोई की काम ही नहीं करती, तो रिटर्न जो ज़्यादातर यूज़ होता है वो मैप में तो होता ही है, ठीक है। तो इस तरह आगे चल के इंशाल्लाह हमारी मज़ीद प्रैक्टिस हो जाएगी। तो क्लियर है तो क्लियर लिख लें चैट बॉक्स में। सर हम नेस्टेड फंक्शन बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं नेस्टेड फंक्शन, ठीक है। Clear clear good. Return की ब्लॉक के बाहर काम नहीं करेगी, ठीक है, ब्लॉक के अंदर ही देनी होती है और बिल्कुल एंड में देनी होती है, क्योंकि उसके ऊपर जो भी हो वो आपका वर्क हो जाए उसके बाद ही रिटर्न हो हमारे पास। चलें, I think सबको क्लियर है रिटर्न। एक और एग्जांपल करके देख लेते हैं इसका रिटर्न का, ठीक है। जैसे मैंने आप लोगों को, मैं यहाँ पे आता हूँ, एक फंक्शन बना लेता हूँ और मैं यहाँ पे कहता हूँ भाई ग्रीटिंग्स, अच्छा, इसी तरह आप आर्ग्यूमेंट्स के साथ भी रिटर्न करवा सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे मैं चले यहाँ पे कुछ आर्ग्यूमेंट पास करवा लेता हूँ, str के साथ एक आर्ग्यूमेंट पास करवा लेते हैं, नोटेशन दे दी इसको, ठीक है। मैं यहाँ पे रिटर्न करवा दूँ। अब रिटर्न आप लोग कुछ भी करवा सकते हैं, ठीक है। रिटर्न में आप लोग इस तरह भी कर सकते हैं, ग्रेटिंग। अच्छा, रिटर्न में डायरेक्ट सम भी आप लोग रिटर्न कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा ग्रेटिंग, सॉरी, अब मैंने वेरिएबल कौन सा बनाया, str। तो मैं यहाँ पे str direct भी रिटर्न करवा सकता हूँ, या str plus कोई चीज़ कॉन्केटिनेट भी कर सकता हूँ, अली, ठीक है। तो अब मैं जो भी चीज़ पास करवाऊंगा फंक्शन के अंदर, स्पेलिंग मिस्टेक, फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पे पास करवाता हूँ अपना आर्ग्यूमेंट, लेट से हेलो, ठीक है। ठीक है, अब ये मैंने कॉल तो करवा लिया, लेकिन इसको कंसोल के अंदर रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे डायरेक्ट कंसोल के अंदर रखने के बजाय हम इसको एक वेरिएबल के अंदर भी रख सकते हैं इस तरह से, let greet is equal to, मैंने एक वेरिएबल बना दिया ग्रेट के नाम से। अब जस्ट मैं वेरिएबल कंसोल के अंदर रखूंगा तो आ जाएगा मेरे पास, ठीक है। सेव करते हैं, तो हेलो अली आ गया, ठीक है। इसी तरह आप चाहें तो रिटर्न में जो चीज़ चाहें वो यहाँ पे लिख सकते हैं। तो रिटर्न का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। Any confusion, any problem? Yes, आपने हैंड रेज किया है, कोई सवाल है आपका?
यस सर, मेरा सवाल है। सर, आपने कहा है कि अगर हम फंक्शन के अंदर मतलब दो हमने यहाँ पे चीज़ें करवाई हैं, एक सम करवाया, दूसरा मल्टीप्लाई करवाया है, तो आपने कहा है कि जो चीज़ हम रिटर्न करवाएंगे सिर्फ वही हमारे पास प्रिंट होगी, लेकिन जब मैंने अपने पास किया तो मेरे पास दोनों प्रिंट होके आ रहे हैं।
जी जी। आपने रिटर्न में हो सकता है दो चीज़ें करवाई हो, जैसे मैंने यहाँ पे, अच्छा एक और चीज़ है ना, आप यहाँ पे हो सकता है आपने कंसोल में मल्टीप्लाई रख दिया हो, रिटर्न में आपने क्या दिया है? रिटर्न में सिर्फ सम रखा है आपने?
सर, return में मैंने सिर्फ जो फोर्स का किया था उसी के नीचे मैंने सम कर दिया, तो रिटर्न मैंने सिर्फ फोर्स करवाया, लेकिन वो मुझे सम भी दे रहा है और फोर्स का भी दे रहा है।
नहीं, सम नहीं आना चाहिए, आपने जो रिटर्न में रखा है ना वही आना चाहिए। अब ये यहाँ तो आपने कॉल भी करवाया है उसको, कंसोल में भी ऊपर रखा है, कॉल भी करवाया होगा, कोई ऐसी चीज़ की। चलें आप उसकी स्क्रीनशॉट मुझे दिखा दीजिएगा ग्रुप में, उसको हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अगर अभी भेज सकते हैं तो अभी भेज दें, सेशन में ही सॉल्व कर लेंगे अब, ठीक है। तो
सर, कॉल करवाया हुआ है मैंने।
जी, कॉल और कंसोल भी किया है फंक्शन के अंदर।
फंक्शन के अंदर किया हुआ है कंसोल, फिर उसके अलावा प्रिंट कैसे होगा?
कंसोल की है ना, तो ये तो हम बगैर कंसोल, अब मैं ये कंसोल हटा रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे जस्ट रिटर्न करवाया है ना सब, और कंसोल में बाहर करवा रहा हूँ, उसके अंदर मैंने ये चीज़ रख दी। इस तरह से कंसोल करेंगे तो सिर्फ जो रिटर्न में चीज़ होगी वही आएगी। समझ रहे हैं आप बात को?
अच्छा, मतलब जब भी रिटर्न का यूज करेंगे तो हम फंक्शन को कॉल नहीं करेंगे बाहर।
फंक्शन को कॉल नहीं करेंगे, फंक्शन को कंसोल में रखेंगे। मतलब अभी थोड़ा सा फर्क हो गया, यूँ समझे ये एज अ वेरिएबल बन गया आपका, और आप उसको कंसोल में रख रहे हैं तो आपके उसके अंदर जो भी वैल्यू था रिटर्न वाला वो आ जाएगा।
जी।
अब मिसाल के तौर पे सम के साथ मैं मल्टीप्लाई भी रख दूँ यहाँ पे, मिसाल के तौर पे मैं इसको कॉमा लगा के चेक कर लेते हैं, चलें ये आता है कि नहीं आता। मल्टीप्लाई रखता हूँ, लेकिन कॉमा के बाद देखें ये हमारे पास एरर आ गया, और ये कॉमा से जो रिटर्न था हमारा ये अलग हो गया, ठीक है। इसको अगर मैं प्लस करवा लेता फिर हो जाता। अब प्लस से क्या होगा, जो चीज़ सम में होगी वो और मल्टीप्लाई वाली दोनों ऐड होके इसके अंदर आ जाएंगी, तो अब रिजल्ट जो होगा हमारा चेंज होगा। अब क्या आ रहा था, 15 आ रहा था, तो अब अगर मैं इसको सेव करूंगा तो यहाँ पे नोड मेन डॉट तो 65 आ गया, मतलब 15 प्लस हो गया क्या, मैं यहाँ पे सामने लिख देता हूँ, 15 सम में आया हमारे पास और मल्टीप्लाई में क्या आया, 5 इंटू 10 50, तो 50 एंड 15 65 हो गया हमारे पास यहाँ पे। तो I think इतना इनफ है आज के लिए। चैट बॉक्स में बताएं is it enough और भी करें।
अस्सलाम वालेकुम सर।
जी वालेकुम सलाम।
सर मेरा ये क्वेश्चन था कि हम रिटर्न क्यों करवाते हैं, रिटर्न का काम क्या है? मतलब जैसे ये तो कंसोल में भी रख के हम काम कर सकते हैं, तो रिटर्न का असल काम क्या है?
देखें return का जो काम होता है ना, वो जैसे मैंने आप लोग को बताया, जब हम बड़े functions यूज़ करते हैं ना, उसमें से कोई भी चीज़ हमें return करवानी हो जो कि हम चाहते हैं कि सिर्फ उसके अंदर, जैसे मैंने यहाँ पे सिर्फ सम को return करवाया था अभी थोड़ी देर पहले, मैं ये हटा देता हूँ, तो इस तरह तो मेरा सम ही return होगा ना सिर्फ।
जी। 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 जी।
तो इस तरह जब हम बड़ी लाइन ऑफ कोड काफ़ी हमारा टास्क जो है वो लेंथी होता है, तो उसमें से कोई भी चीज़ हमें फॉर सपोज return करवानी हो तो हम return करवा लेते हैं। वैसे मिसाल के तौर पे मैं इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई को भी कंसोल में रख दूँ, ठीक है, कंसोल डॉट लॉग करके मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई रख लेता हूँ। इसी तरह मैंने डिवीजन किया हुआ हो, डिवीजन भी रख दूँ, काफ़ी सारा काम मैंने किया हो वो यहाँ पे मैं रख दूँ, ठीक है।
हम्म। तो सर।
तो मुझे कॉल करवाने से क्या होगा, वो सारी चीज़ें आएंगी, ऐसे ही है। मैं चाहता हूँ वो सारी चीज़ें ना आए, मुझे उसके अंदर से कोई एक आध चीज़ मिल जाए बस, ठीक है।
जी जी। जी।
अब मैं यहाँ पे return सिर्फ ए का वैल्यू भी करवा सकता हूँ। अब सम हटा के मैंने क्या किया, ए लिख दिया।
जी।
तो मैंने ए क्यों किया, मैं चाहता हूँ यार इसके अंदर मैंने जो ए को डिक्लेयर किया है, असाइन किया है, वो मैं वैल्यू में बाहर कहीं यूज करना चाह रहा हूँ। तो मैं बाहर यूज करने के लिए क्या करूँगा, सिर्फ माई सम लिखूंगा, कहीं पे भी माई सम लिखूंगा तो वो चल के आ जाएगा। समझ रहे हैं आप?
सिर्फ एक ही वैल्यू आएगी मतलब?
एक ही वैल्यू ही आएगी, बाकी सारी चीजें तब आएंगी जब आप फंक्शन को कॉल करोगे।
ठीक है, अच्छा मतलब समझ गई सर मैं, यानी कि जी, मतलब कंसोल में तो हम पूरा नाम लिखवा देते हैं पहले, और अब रिटर्न में ये है कि हम उसकी कोई एक वेरिएबल भी एक्सेस कर सकते हैं, राइट?
जी, ऐसे ही कंसोल देखे ना, 3 4 5 हो, जितने भी कंसोल हो हमारे इसके अंदर, वो कब आएंगे, जब मैं इसको यहाँ पे ये हटा दूं, माई सम कॉल करवा दूं, तो वो सारे कंसोल वाले आ जाएंगे, ऐसे ही है।
जी जी। जी जी। जी जी।
लेकिन ए का वैल्यू कब आएगा, ए का वैल्यू तो नहीं आएगा इससे कॉल करवाने से, वो कब आएगा, जब रिटर्न करवाएं, रिटर्न में करेंगे।
जी। हाँ, मतलब जब हम कॉल करेंगे तो वो रिटर्न में करेंगे, सॉरी. Thank you sir, thank you.
Okay, और कोई क्वेश्चन? अच्छा, और किसी ने?
सर ये जो आपने, जी जी, सर ये जो मल्टीप्लाई और सम किया हुआ है आपने, सर ये जो आपने कंसोल में उसको अलग से एक वेरिएबल बना के कॉल किया, सर इसको रिमूव करके आप सिर्फ कॉल करें और सिर्फ सम को करें।
जी जी बोलें।
मैं देखना चाहती हूँ कि वो क्या आएगा, क्योंकि मेरे पास वो कॉल हो रहा है।
ये चीज चले मैं कर देता हूँ, ये हटा दूँ,
जी जी।
ये मैंने हटा दिया, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई जो 2-3 किए हुए हैं ये भी हटा देता हूँ।
जी ये भी हटाएं।
अब ये सम तो नहीं आएगा, अब सिर्फ कंसोल में मैंने मल्टीप्लाई रखा हुआ है तो मल्टीप्लाई आ जाएगा। अब कंसोल में रखूँ मैं सम,
सर कंसोल नहीं, कंसोल हटा दें।
हटा देता हूँ, चलो चलें, ये भी मैंने हटा दिया, ठीक है। इस तरह कह रहे हैं। अब कंसोल हमारे पास कोई भी नहीं है यहाँ पे,
जी जी। सर फोर्स को करें, फोर्स को, क्योंकि हम रिटर्न फोर्स को नहीं, सॉरी सम को करें, क्योंकि हम रिटर्न सम को करवा रहे हैं ना।
रिटर्न करना है यहाँ पे या कंसोल में रखना है सब,
सर रिटर्न करना है, रिटर्न।
ठीक है। अब मैंने इसको सेव कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे कॉल भी हो रहा है, तो अब देखते हैं, नोट कुछ भी नहीं आया, क्यों? क्योंकि कंसोल है ही नहीं इसके अंदर, ठीक है।
मैं वही तो कह रही हूँ कि कंसोल करें सम को।
कंसोल अभी रिटर्न का था ना आपने, अभी कंसोल इसके अंदर ही करूँ यहाँ पे,
फंक्शन की बॉडी के अंदर कंसोल करें सम को।
ये मैंने कर दिया कंसोल का, अब तो आएगा ना सब, कंसोल कर दिए।
सर साथ में मल्टीप्लाई नहीं आएगा, क्योंकि आपने कहा कि ये जो हम कॉल कर रहे हैं उसमें सिर्फ एक ही चीज जो रिटर्न कर रहे हैं वही आनी चाहिए ना।
ये देखिए कंसोल की चीज आ गई हमारे पास 15, ठीक है। अब ये जो रिटर्न की चीज है ना, ये तभी आएगी जब मैं इसको एज अ वेरिएबल रखूं।
जी।
अब ये रिटर्न की चीज जा कहाँ रही है, ये आप समझे, ये कहाँ जा रही है सब, ये जा रही है माई सम के अंदर एज अ वेरिएबल। जब इसको हम कॉल करेंगे तो कंसोल में मैं यहाँ पे कहता हूँ माई सम, ठीक है। अब हमारे पास रिटर्न का वैल्यू भी प्रिंट होके आएगा, ये हमारे पास दो दफा आएंगे, नोड मेन डॉट जेएस किया मैंने, दो दफा आ गए 15 15, ठीक है। एक ये 15 आया, एक ये 15 आया, बल्कि तीन दफा आ जाएंगे क्योंकि यहाँ पे भी कॉल हो रहा है, ठीक है। तो इसको अगर हम, मैंने यही बताया था कि इसको अगर हम एक वेरिएबल के अंदर भी रख लें, लेट आउट सम कर लेते हैं इसको, ठीक है। मैंने बाहर एक वेरिएबल बना दिया आउट सम, इसके अंदर मैं माई सम रख लेता हूँ। अब मैं कंसोल के अंदर माई सम के बजाय आउट सम रखता हूँ। अब मैं ये वाला फिलहाल हटा देता हूँ, ठीक है। सेव करते हैं और देखते हैं क्या आता है हमारे पास। नो, ये 15 आ गया। अब ये दो 15 कैसे आ रहा है, ठीक है। एक तो ये वाला कंसोल है तो वो भी आ रहा है, ठीक है, और दूसरा ये जो इसके अंदर हमने वेरिएबल रखा है वो भी आ रहा है, समझ रहे हैं। अब अगर ये मैं हटा दूंगा तो 3 हो जाएंगे जैसे यहाँ पे आ रहे थे। बाकी अगर कोई आपके पास इशू आ रहा है तो आप उसका स्क्रीनशॉट मुझे भेज दीजिएगा ग्रुप में, इंशाल्लाह चेक कर लेंगे उसको भी। अच्छा, तो अब हम देख लेते हैं। अच्छा, होमवर्क में आपको बता देता हूँ। एक तो मैंने बताया कि आप लोगों ने BMI बनाना है आर्ग्यूमेंट्स के साथ, और दूसरा फोर्स का भी आपने फार्मूला बना के वो भी आपने मुझे देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ शायद बनाए थे, हाँ, create a function so that when I call it my BMI, उसके अंदर हमने एक वेट का वैल्यू रख दिया, ठीक है। अब ये आर्ग्यूमेंट में हम वेट का और हाइट का वैल्यू पास करवाएंगे, फंक्शन कॉल होगा, ठीक है। In parenthesis first argument represents weight and height, it calculates BMI, shows this result in console. Console में आपने रिजल्ट शो करवाना है, ठीक है। अच्छा, एक एरो फंक्शन का है, उसको हम बाद में एरो फंक्शन पढ़ लेंगे, उसको फिलहाल हम इग्नोर कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे कहता हूँ रिपीट क्वेश्चन 15 और फोर्स कैलकुलेशन, ठीक है। एक आप लोगों ने फोर्स कैलकुलेट करना है, जो फार्मूला था हमारे पास F is equal to m, ठीक है। इसके साथ दो होमवर्क्स हो गए। तो चलें फिर सेशन यहाँ पे एंड होगा हमारा।